हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 23 july 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा PARIVARTAN IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे टोक्यो ओलंपिक 2020 की, और इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है the Hindu के अंदर भी। टोक्यो 2020 जो है ऑफिशियली गेम होगा, जो कि बत्तीसवां गेम है और जो पोस्टपोन कर दिया गया था। 2020 में ये गेम होने वाला था, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से पोस्टपोन कर दिया गया था। और ये आज यानी 23 july 2021 से स्टार्ट हो रहा है और 8 अगस्त तक जापानीज कैपिटल टोक्यो के अंदर होस्ट किया जाएगा। जापान जो दूसरी बार इस गेम को होस्ट कर रहा है, 1964 में भी इन्होंने गेम को होस्ट किया था। इनके अलावा यहाँ पर जो मेडल है ब्रॉन्ज, सिल्वर, गोल्ड, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये रिसाइकल्ड इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के थ्रू बनाए गए हैं। देखिए, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को लेकर UPSC प्रीलिम्स में एक सवाल हुआ था कि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के अंदर किन किन मेटल्स को काउंट करते हैं, राइट। ये इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल वेस्ट से कौन कौन सी मेटल जो जनरेट होती है या निकलती है, इसके इसके बारे में सवाल हुआ था। इसके बाद इसमें बताया गया कि टोटल नंबर ऑफ गेम्स, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है स्पोर्ट्स की इन्फॉर्मेशन के हिसाब से। The games in number three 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 nine sporting event होंगे, थर्टी थ्री डिसिप्लिन होंगी, फोर्टी टू वेन्यूज होंगे, फोर्टी टू जगह होंगी, यानी इसमें अलग अलग प्लेस बनाए गए हैं। ग्यारह हज़ार दो सौ एथलीट्स होंगे, इसके अंदर एक सौ बीस इंडियन जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसके अलावा भारत जो है डेब्यू कर रहे हैं कराटे के अंदर, स्केट बोर्डिंग के अंदर, स्पोर्ट क्लाइंबिंग के अंदर और सर्फिंग के अंदर, ये इंटरेस्टिंग है। इसके अलावा एथलीट रिप्रेजेंट कर रहे हैं दो सौ छः नेशनल ओलंपिक कमेटीज़ को, इंक्लूडिंग ए रिफ्यूजी ओलंपिक टीम। इसके अलावा यहाँ पर लगभग इंडियन कंटिंजेंट है जो है, भारतीय जो दल है वो 18 डिसिप्लिन के अंदर पार्टिसिपेट करेगा। इनके अलावा अगर आप देखेंगे भारत की तरफ से मनप्रीत सिंह और मैरी कॉम ये फ्लैग बियरर सेरेमनी को, को जो है वो ओपनिंग सेरेमनी को जो है फ्लैग बियरर या बोल सकते हैं कि ध्वजा ध्वज एक तरीके से जो फ्लैग लेकर चलते हैं आगे आगे लीड करेंगे। इसके अलावा द ऑफिशियल मस्कत जो है इसका, इसके ऑफिशियल मस्कत में जो मिराई तोवा वर्ड यूज़ किया गया, इसका मतलब बेसिकली क्या होता है, और अगर आप ऑफिशियली देखेंगे ओलंपिक की साइट पर भी तो यहाँ पर भी मेंशन किया गया है कि इस वर्ड का ओरिजिन और इसका मतलब क्या है। मिराई का मतलब होता है फ्यूचर और तोवा का मतलब होता है इटर्निटी, ठीक है। और टोक्यो ओलंपिक, इसके अलावा टोक्यो 2020 जो पैरा ओलंपिक होगा उसका डिफरेंट मस्कत, दोनों के अलग अलग आपको मस्कत देखने को मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसमें कई सारी चीज़ें बताई गई, जैसे आ, माइकल फेल्प्स जो है वो अब तक के हाईएस्ट मेडलिस्ट है, जिसने जिन्होंने 28 मेडल जीते हैं, 23 गोल्ड है, 3 सिल्वर है और 2 ब्रॉन्ज है। भारत की तरफ से इंडिविजुअल कैटेगरी के अंदर अभिनव बिंद्रा साहब ने गोल्ड मेडलिस्ट गोल्ड मेडल जो है वो जीता था भारत की तरफ से। ये कुछ बेसिक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन बताई गई फ्रंट पेज पे, ठीक है। इसके बाद फ्रंट पेज पे कुछ इन्फॉर्मेशन, छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन भी आप देखेंगे, जैसे आईटी डिपार्टमेंट ने, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रेड करी है दैनिक भास्कर और कई सारे मीडिया ग्रुप्स पर, जिसमें भारत समाचार भी एक तरीके से ग्रुप है। कई लोग जैसे पॉलिटिकल ओपोजिशन की मैं बात करूं तो ये एलिगेशन लगा रहे हैं कि मीडिया पर जो रेड है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से मीडिया की आवाज़ को दबाने की कोशिश कर रहे हैं या अटैम्प्ट है इंटिमिडेट करने को मीडिया को। इनके अलावा अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करेंगे तो राइट टू फ्री स्पीच के अंदर या हमें जो बोलने की आज़ादी, अपनी विचार व्यक्त करने की आज़ादी आर्टिकल 19 के अंदर, उसके अंदर एक तरीके से ये मीडिया को भी इंक्लूड किया जाता है। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, किस पर रेड करी, कितने लोगों पर रेड करी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में के बारे में पढ़ना बहुत ज़रूरी नहीं है, लेकिन कई बार जैसे क्वेश्चन हो सकते हैं टैक्सेस टैक्सेशन को लेकर कि ये डायरेक्ट टैक्स है, ये इनडायरेक्ट टैक्स है। जैसे इनडायरेक्ट में मोस्टली जीएसटी आ जाएगा और डायरेक्ट टैक्स कौन कौन से हो सकते हैं, उस तरह के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो आप लोगों से फ्रंट पेज पे दो क्वेश्चन है। दो क्वेश्चन कौन कौन से, पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ एक वर्ड यूज किया गया इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट से कौन कौन सी मेटल ओरिजिनेट होती है, ये आप नीचे कमेंट करेंगे। और दूसरा सवाल आप लोगों से कौन सा है, यहाँ पर आपको मेंशन करना है कि कौन कौन से टैक्स को आप डायरेक्ट टैक्स के अंदर या प्रत्यक्ष कर के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं, वो आप दो चार टैक्स मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे पार्लियामेंट का मानसून सेशन चल रहा है और मानसून सेशन में भी यहाँ पर मेंशन किया गया पार्लियामेंट पैरालाइज, यानी पार्लियामेंट जो है पैरालाइज हो चुकी है। किस चीज़ को लेकर पैरालाइज इन द सेंस की फंक्शन नहीं कर रही है। दो इशू है, पिगासस को लेकर और फार्म लॉज को लेकर। इवन बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं जिसमें एक तरीके से डिबेट नहीं हो रहा, पार्लियामेंट को बार बार अर्जन करना पड़ रहा है। कल एक इंसिडेंट होता है, तृणमूल कांग्रेस के एमपी हैं, उन्होंने जब आईटी मिनिस्टर स्टेटमेंट दे रहे थे स्पाईवेयर के बारे में, पिगासस के बारे में, उस स्टेटमेंट को जो टीयर कर दिया था या फाड़ फाड़ दिया था। तो अब यहाँ पर ये भी डिबेट होता है कि जो पार्लियामेंट फंक्शन करती है या पार्लियामेंट के अंदर जो मेंबर हैं वो फंक्शन करते हैं, उनका ये जो बिहेवियर है क्या ये सही है क्या गलत है, इसके बारे में डिबेट हो सकती है। और पार्लियामेंट की जो फंक्शन है या पार्लियामेंट की जो एक तरीके से एफिकेसी है उसको लेकर भी क्वेश्चन मार्क जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। इवन जब पार्लियामेंट में डिबेट की बात होती है, अगर आपका कोई ओपिनियन है, कोई इश्यू है, आप उसे असहमति रखते हैं, for example Pegasus snooping controversy हो रही है, पिगासस स्पाईवेयर के बारे में डिबेट हो रहा है, उस टाइम पे ज़रूरी था कि सरकार के ऊपर एलिगेशन लगाइए, आपको राइट है, बट एलिगेशंस के जवाब में यानी आप क्वेश्चन रेज करते हैं उस टाइम पर आप उनके आंसर ज़रूर सुनें। तो इस तरह का जो बिहेवियर है कि मिनिस्टर्स कोई स्टेटमेंट दे रहा है या उनको टीयर कर देना, ये थोड़ा सा इनअप्रोप्रिएट लगता है। आप मेरी बात से डिसएग्री होने का बिल्कुल राइट रखते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं। पार्लियामेंट का मानसून मानसून सेशन चल रहा है, तीन सेशन जनरली होते हैं, लेकिन तीनों सेशन को कंडक्ट करवाना बहुत ज़रूरी नहीं है। छः महीने से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। एक वर्ड यहाँ पर बार बार यूज़ होगा अर्जन करके, और अर्जन का मतलब होता है कि स्थगित कर देना कुछ टाइम के लिए। तो यहाँ पर देखें अर्जनमेंट मोशन। और UPSC ने 2017 में जो सवाल पूछा था कि पार्लिया काउंसिल ऑफ मिनिस्टर पर पार्लियामेंट कंट्रोल कैसे रखती है, तो उसमें अर्जनमेंट है, क्वेश्चन एक तरीके से क्वेश्चन आवर हो सकता है या सप्लीमेंट्री क्वेश्चन है। रिसेंट में हमने एक टॉपिक कवर किया था जिसमें इलीगल माइग्रेंट को लेकर, इलीगल रोहिंग्या माइग्रेंट को लेकर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की तरफ से स्टेटमेंट दी गई थी। तो वहाँ पर क्वेश्चन और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, इसको स्टार क्वेश्चन बोलते हैं, स्टार मार्क क्वेश्चन भी आप बोल सकते हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा इजरायली पैनल ने ये एक तरीके से जो एनएसओ ग्रुप है, एनएसएस एनएसओ ग्रुप जिसको माना जाता है कि पेगासस स्पाईवेयर के थ्रू सर्विलेंस करवाई पूरी दुनिया की और बहुत सारे लोगों पर अटैक किया गया, उन्होंने बोला उनकी एक, एक कमेटी जो है बनाई गई है, रिव्यू करेगा पैनल। और यहाँ पर बोला गया the defence establishment appointed a review commission made up of a number of groups. इसमें यहाँ पर बताया गया जब तक रिजल्ट इसके फिनिश नहीं हो जाते हम एक तरीके हम रिव्यू करेंगे और इसमें रिजल्ट्स की वेट करेंगे ताकि इसमें आने वाले टाइम में करेक्शन की जा सके। ये स्टेटमेंट दी गई है। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट दी गई है एनएसओ ग्रुप के द्वारा, जिसके ऊपर लगातार एलिगेशन लग रहा है कि पूरी दुनिया के जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है या दुनिया के बहुत सारे लीडर्स पर, जर्नलिस्ट पर या भारत के अंदर फॉर्मर इलेक्शन कमिश्नर पर उनके पर्सनल डिटेल्स को या उनके कॉल्स, उनके जो डिजिटल गैजेट्स है, स्मार्टफोन, लैपटॉप, इन पर अटैक किया गया इस स्पाईवेयर के द्वारा, राइट। तो इसके बाद हम जाएंगे पेज नंबर छः पे। पेज नंबर छः पे एडिटोरियल है। इसके अलावा यहाँ पर भी एक स्टेटमेंट दी गई है हाई कोर्ट की तरफ से दिल्ली के सीएम के कॉन्टेक्स्ट में, और ये स्टेटमेंट बेसिकली क्या है, 2020 में जब कोविड नाइन्टीन शुरू हुआ था तो दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं अरविंद केजरीवाल जी, इन्होंने एक प्रॉमिस कर दिया था प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कि सरकार जो है पे करेगी रेंट, गवर्नमेंट जो है पे करेगी रेंट जो अनेबल टू पे, यानी जो जो लोग गरीब है और हाउस के रेंट पे नहीं कर सकते, उस चीज़ को लेकर हाई कोर्ट ने सीएम को बोला, या हाई कोर्ट ने दिल्ली के मुख्यमंत्री को बोला है live up to promise of rent for poor, यानी आप उस जो आपने प्रॉमिस किया उसको कंप्लीट करिए। इसके बाद छः नंबर पेज पे एडिटोरियल पार्ट स्टार्ट होता है। इसमें बहुत सारे एडिटोरियल है, तीन एडिटोरियल हमारी प्रायोरिटी में होंगे, फोर्थ एडिटोरियल के बारे में ब्रीफ में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे लिमिट्स ऑफ कोऑपरेशन करके, या सहकारिता या कोऑपरेशन का मतलब है एक दूसरे से सहयोग करना, उसकी लिमिट्स क्या है। ये आर्टिकल का या इस आर्टिकल को डिस्कस करने के पीछे रीज़न क्या हो सकते हैं। रिसेंट में दो चीज़ें हुई हैं। पहला आपने देखा होगा नई मिनिस्ट्री बनाई, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट का भी एक जजमेंट आया था नाइन्टी सेवन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को लेकर, संविधान संशोधन को लेकर, और इसमें कुछ अमेंडमेंट्स को यहाँ पर स्टेटमेंट देखिए जो सुप्रीम कोर्ट की जो थ्री जजेस की बेंच है उन्होंने दी थी। We have struck down part I X यानी nine B of the constitution related to cooperative societies, but we have saved the amendment. यानी हम कोऑपरेटिव सोसाइटी से रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशन का जो पार्ट है आई एक्स बी, इसको स्ट्रक डाउन कर रहे हैं, इसको ख़त्म कर रहे हैं, लेकिन हम इस अमेंडमेंट को सेव कर रहे हैं। इसमें कुछ अमेंडमेंट जो सुप्रीम कोर्ट से जो ये जो अमेंडमेंट था इसके कुछ पार्ट्स को जो है स्ट्रक कर दिया था, ख़त्म कर दिया था। इसी चीज़ को लेकर था लिमिट्स ऑफ कोऑपरेशन, कोऑपरेशन की लिमिट क्या होगी, सहकारिता की लिमिट लिमिट क्या होगी। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि कोऑपरेटिव जो सेक्टर है उसको रिफॉर्म की रिक्वायरमेंट है, बट ये फेडरल प्रिंसिपल के कॉस्ट पर नहीं होना चाहिए। फेडरल प्रिंसिपल का मतलब होता है संघीय संविधान या संघीय सिद्धांत पर, जिसमें राज्य सरकार, केंद्र सरकार, इनके जो सब्जेक्ट्स हैं उन पर एक एक दूसरे से ओवररीच नहीं होना चाहिए या कहीं ना कहीं सेंट्रलाइजेशन नहीं होना चाहिए। जो पावर दी गई कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा उनमें इंटरफेयर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसी चीज़ को लेकर बताया गया कि जो कोऑपरेटिव मूवमेंट है वो डेफिनेटली उसमें रिफॉर्म्स की रिक्वायरमेंट है, लेकिन इसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। खासकर कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के इलेक्शंस का रेगुलरली ना होना, उनको एक तरीके से या प्रॉपर वे में उनको फंक्शन ना करना, इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। नाइन्टी सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जब एक वर्ड यूज़ किया जा रहा है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, कोई संविधान संशोधन अगर पूरे अलग अलग आप देखेंगे देश के राज्य और संघ सरकार के रिलेशन को अगर इफेक्ट कर रहा है तो इसमें आधे राज्यों की सहमति यानी फिफ्टी परसेंट से ऊपर एक तरीके से स्टेट की परमिशन भी चाहिए। 2012 में एक तरीके से ये अमेंडमेंट लागू कर दिया गया और इसमें मेजर स्टेप क्या थे, इसमें कहीं ना कहीं जो प्रॉब्लम थी कि ये उनकी स्वायत्तता को इन्फ्यूज़ कर रहा था, डेमोक्रेटिक फंक्शन और प्रोफेशनल मैनेजमेंट को भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक हो सकती थी, राइट। 2012 में जब ये अमेंडमेंट लागू हुआ उसके बाद 2013 में गुजरात हाई कोर्ट की एक स्टेटमेंट है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर रिसेंट में सुप्रीम कोर्ट की जो वर्डिक्ट आई है कि इस अमेंडमेंट के कुछ पार्ट को, जैसा कि हमने बताया कि पार्ट नाइन बी उसको जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला है सुप्रीम कोर्ट ने कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के ऊपर जो कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है या जो कंट्रोल है कोऑपरेशन, आप देखेंगे कोऑपरेटिव सोसाइटी स्टेट सब्जेक्ट के अंदर आता है, उसके अंदर अगर कंट्रोल करने की कोशिश किया जाएगा तो, और ये कंट्रोल और ये रिफॉर्म्स के नाम पे अगर कोई कंट्रोल होगा तो इसमें ये मेंशन किया गया कि क्वासी फेडरल प्रिंसिपल जो है वो संविधान के अंदर इसकी कॉस्ट पर जो है वो नहीं किया जा सकता। और इसमें अब इस अमेंडमेंट के थ्रू पार्ट आई एक्स बी या नाइन बी जो है कॉन्स्टिट्यूशन में जो कंसर्न करता है कोऑपरेटिव सोसाइटी से, उसको एक तरीके से हटा दिया गया, उसको एक तरीके से स्ट्रक डाउन कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, राइट। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे पार्ट आई एक्स बी या नाइन बी जो है वो एक तरीके से डिस्कस करता है। State legislature on cooperative society, इसके अलावा इसमें कुछ प्रोविजंस है जैसे कितने नंबर हो सकते हैं, डायरेक्टर कितने हो सकते हैं, रिजर्वेशन जो सीट्स की होंगी वो कैसे होंगी, इनके अलावा यहाँ पर इलेक्टेड मेंबर्स का जो टर्म है वो क्या होगा, इन सब चीज़ों को लेकर डिस्कस किया गया। लेकिन 97 अमेंडमेंट में ये क्योंकि ये स्टेट लेजिस्लेचर पर भी बहुत ज़्यादा डिपेंड था और इसमें स्टेट और सेंटर के रिलेशन को इफेक्ट कर सकता था, तो इसलिए जो हाफ जो स्टेट है 50% में उसको कहीं ना कहीं परमिशन इसको देनी दी। और गुजरात हाई कोर्ट ने 2013 में पाया था कि ये जो अमेंडमेंट है ये इनवैलिड है, इस तरह का रेटिफिकेशन नहीं होना चाहिए। और दूसरा यहाँ पर ये भी बोला गया कि अभी जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई टू वन यानी मेजर तीन जजेस की बेंच थी, उसने दो एक के एक तरीके से रेशियो में जजमेंट दिया। इसमें बोला कि ये जो अमेंडमेंट है या इस तरह की जो अमेंडमेंट हुए हैं वो एक तरीके से उसका कुछ पार्ट, यानी हमने अमेंडमेंट को तो सेव कर रहे हैं लेकिन इसका कुछ पार्ट जो है वो सही नहीं है। और यहाँ पर ये बोला गया कि पार्लियामेंट के के ऊपर भी लिमिटेशन है कि अमेंडिंग पावर, उसके जो संशोधन करने की शक्ति है उसको भी एक लिमिट होगी, ऐसा नहीं कि वो हर चीज़ को अमेंडमेंट कर देगा। और 50% की जो लिस्ट है वो कंपनसेशन होना चाहिए। क्यों? क्योंकि कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है स्टेट्स लिस्ट के अंदर काउंट होता है और नाइन्टी सेवन्थ अमेंडमेंट में ये एक तरीके से उसको आप रिफॉर्म कर सकते हैं, बट आपको उसमें असेंबलीज के साथ कंसल्टेशन करना चाहिए और 50% प्लस पॉपुलेशन, 50% प्लस स्टेट्स के साथ भी कंसल्टेशन इसमें किया जाना चाहिए। और इन्हीं सब के बीच में नई मिनिस्ट्री बनना, नई मिनिस्ट्री बनना, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन बनती है और उसको लेकर बहुत सारे पॉलिटिकल एक तरीके से लोग बोलते हैं कि ये कहीं ना कहीं स्टेट सब्जेक्ट होने के बावजूद भी इस तरह की मिनिस्ट्रीज बनाना ये डेफिनेटली एक प्रॉब्लमेटिक है। इसको लेकर रिसेंट में आप कुछ स्टेटमेंट भी देखेंगे, जैसे सुप्रीम कोर्ट का जो रिसेंट में जजमेंट आया था और इसमें बोला भी गया था कि 2011 में इस तरह के 97 का एक तरीके से जो प्रोविज़न थे उनको, उसके कुछ क्लोजेज को जो है कहीं ना कहीं उसको लेकर चैलेंज किया गया था। और यहाँ पर बताया गया था belongs wholly and exclusively to the state legislature to legislate upon, यानी इस पर्टिकुलर इशू पर कोऑपरेटिव सोसाइटी पर सबसे पहला राइट होगा क्योंकि स्टेट लिस्ट के अंदर स्टेट लेजिस्लेचर इस पर कानून बना सकती है। इसके अलावा इसमें रेटिफिकेशन की जरूरत ज़रूरत है, उसमें वन हाफ और the state legislature as per article 368(2), यानी संविधान संशोधन का जो एक प्रोसीजर बताया गया है 368 के अंदर 2 के अंदर, उसमें वन हाफ यानी किन की आधे जो स्टेट होंगे उनकी परमिशन जो है वो ज़रूरी है 50%। इसके अलावा 2013 में गुजरात हाई कोर्ट का जो वर्डिक्ट आया था स्टक डाउन किए थे इसके कुछ पार्ट्स को, उसको कंटिन्यू किया गया और यहाँ पर ये मेंशन किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा the judgment of the high court is upheld, हम उसको, उसको, उसको कहीं ना कहीं अपहेल्ड करते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं, समर्थन करते हैं, to the extent that it strikes down the entirety of the part I X या nine B of the constitution of India as held by us above. It is declared that part nine B of the Constitution of India is operative only in so far as it concern multi-state cooperative society both within the various state and in the union territories of India. यानी जब तक ये मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी से रिलेटेड होगा उस कॉन्टेक्स्ट में इसके कुछ पार्ट लागू होंगे, अदरवाइज इस पार्ट, इस पार्ट के आई एक्स बी के जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है ये लागू नहीं होगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट एडिटोरियल था। इसके बाद बात करेंगे सेकेंड एडिटोरियल की। ये आर्टिकल, ये आर्टिकल या एडिटोरियल जो है इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? इस टाइम देश जो है या पूरी दुनिया एक तरीके से टोक्यो ओलंपिक के बारे में ज़रूर सोच रही होगी या उसने सुना ज़रूर होगा। टोक्यो ओलंपिक शुरू हो रहा है 2020 का 2021 में, ठीक है, 23 जुलाई से 8 अगस्त तक। इस दौरान पूरी दुनिया की नज़र कि कौन सा खिलाड़ी हमारे यहाँ पर मेडल लेकर आता है, इन सब के अलावा कि इन सर्च ऑफ गोल्ड यानी गोल्ड की तलाश में यह आर्टिकल मेंशन किया गया। The Olympic Games remain the greatest sporting event for fans and athletes alike. यानी ओलंपिक में हर व्यक्ति का सपना होता है, चाहे स्पोर्ट्स पर्सन खासकर कि स्पोर्ट्स पर्सन है या फैंस है, कि इस पर्टिकुलर गेम के अंदर पार्टिसिपेट किया जाए या इसके अंदर जो है कंट्री को रिप्रेजेंट किया जाए। इसको टोक्यो 2020 ही बोला जाएगा, 2021 नहीं बोला जाएगा, क्योंकि ऑफिशियली 2020 गेम है, केवल जो है ये शिफ्ट हुए 2021 के अंदर, ठीक है। तो इसमें मेंशन किया गया कि बहुत सारे प्रोटोकॉल के बावजूद भी 4 साल में जो पहली बार गेम होते हैं, एक साल डिले किए हुए 2021 में फाइनली शुरू हो रहे हैं। और टोक्यो या जापान में कोविड नाइन्टीन केसेस के बावजूद भी इनको कंटिन्यू किया जा रहा है। कुछ लोग क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं गवर्नमेंट का कि इनको जो है गो अहेड नहीं करना चाहिए, इसको कैंसलेशन भी करना चाहिए, ये कहीं ना कहीं डिमांड थी। इसके अलावा इसमें विजिटेटर जो है या स्पेक्टेटर है उनके बिना होगा और बहुत ही लिमिटेड नंबर में कुछ जगह पर, जैसे मियागी और शिजुको, शिजुओका, इन जगह पर छूट दी गई है। टोक्यो और फुकुशिमा यहाँ पर कोई भी स्पेक्टेटर नहीं होगा, कोई भी दर्शक इसमें नहीं होगा। 1964 के बाद दूसरी बार ओलंपिक को जो है होस्ट कर रहा है जापान। और इसमें यहाँ पर एक कंसर्न ये भी हुआ था कि जहाँ पर ये ओलंपिक विलेज इकोसिस्टम बनाया गया है वहाँ पर लगभग 70 athletes, coaches, official and volunteer जो है कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए गए। और इन सब के अलावा यहाँ पर ये डर था कि 1896 में जो शुरू हुआ था एथेंस के अंदर, जिसकी रूट थी 1896 में एथेंस से जो शुरू हुए थे गेम, वो जो है उसको कहीं ना कहीं इसको लेकर जो डिबेट है या वो सारी चीज़ें होंगी इसके कंप्लीट होने के बाद।
इसके अलावा अगर मेडल्स की बात करें ओलंपिक्स के अंदर तो इस टाइम जो लीड कर रहे हैं मतलब ओवरऑल ओलंपिक्स में, वो है USA, Russia, China, European nation और ऑस्ट्रेलिया। भारत की तरह, भारत के अगर कॉन्टेक्स्ट को समझे तो हमने अब तक 28 मेडल जीते और इसमें मोस्टली अगर गोल्ड मेडल्स की बात करें तो उसमें हॉकी में मेडल जीते। इंडिविजुअल गोल्ड मेडल भारत में बहुत कम है और आई थिंक अभिनव बिंद्रा ने ही एक गोल्ड मेडल जीत रहा था, जीता था। इनके अलावा लीजेंडरी जो रनर थे मिल्खा सिंह साहब, जिनकी अभी डेथ हो गई थी, इसके अलावा पीटी उषा, इन्होंने अपना ब्रॉन्ज मिस कर दिया था 1960 और 1980 के अंदर रिस्पेक्टिवली, राइट। इनके अलावा इस बार थोड़ा सा अलग ये है कि बहुत ज़्यादा डाइवर्स या अलग अलग स्पोर्टिंग इवेंट के अंदर भारत के जो प्लेयर्स हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिसमें शूटिंग से लेकर टेनिस, टेनिस से लेकर badminton, wrestling, boxing, weight lifting, बहुत सारे मेडल्स की रिक्वायरमेंट है या ज़रूरत है या हमें उम्मीद है कि जीतेंगे। 2012 में लंदन में जो ओलंपिक हुए थे, अब तक की हाईएस्ट टैली छः मेडल हमने जीते थे और इसमें इस साल जो है वो कहीं ना कहीं उम्मीद है कि पीवी सिंधु, मैरी कॉम या वेट लिफ्टिंग, रेसलिंग, शूटिंग, हर जगह से भारत में एक, एक तरीके से मेडल आए। इतनी बड़ी कंट्री होने के बावजूद भी दुनिया की सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री, दुनिया की मोस्ट यूथ नेशन में से एक, लेकिन मेडल के नाम पे अगर दो मेडल आते हैं 2016 में तो ये थोड़ा सा डिस्टर्बिंग करने वाला है। तो इसके लिए ज़रूरी क्या है, हमें अपने स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करना पड़ेगा और जो हम ओलंपिक्स को लेकर काम है वो बेसिक से ग्राउंड लेवल से लेकर आगे लेवल पर जाना पड़ेगा। जैसे ओलंपिक मेडल जो है वो कहीं ना कहीं स्पोर्टिंग निर्माण की तरह है, जैसे कि लीजेंडरी टेनिस प्लेयर जो है सर्बियन नोवाक जोकोविक ने बोला था कि ये वो भी इससे बच नहीं सकते, इसके चार्म अपने आप में इसका एक अलग ही मज़ा है इस मेडल का। इसके अलावा अगर आप देखेंगे भारत में मेडल्स को लेकर UPSC में एक ऐसे हुआ था कि क्या भारत 50 गोल्ड मेडल जीत सकता है। आपको क्या लगता है कि भारत क्या 50 गोल्ड मेडल जीत सकता है? अगर हाँ तो कैसे? वो आप नीचे कमेंट करना, अपना ओपिनियन बताना, चार पांच पॉइंट बताना कि ये चीज़ें करिए तब जो है गोल्ड मेडल हम जीत सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर एक आर्टिकल दिया गया है, ये आर्टिकल है the direction that NCF needs to take. NCF का मतलब है नेशनल सर्कुलम फ्रेमवर्क। सर्कुलम का बेसिकली मतलब क्या होता है? सर्कुलम का मतलब होता है कि सिलेबस हो या बुक्स हो, इन सब चीज़ों को लेकर या क्या पढ़ाया जाना चाहिए, कैसे पढ़ाया जाना चाहिए, उन सब चीज़ों को लेकर एक डायरेक्शन होती है, राइट। तो यहाँ पर ये बोला गया कि नेशनल सर्कुलम फ्रेमवर्क को एक तरीके से सेव करने के लिए ज़रूरी है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को जो है कहीं ना कहीं शॉर्ट लिस्ट किया जाए और इसके अलावा जो ओपिनियन है इसको लेकर कैसे हम लोग एक अच्छा सर्कुलम फ्रेमवर्क कर सकते हैं जिसमें टीचिंग मेथड्स या लर्निंग मेथड्स को या कौन से सब्जेक्ट, कौन सी यूनिट और कौन सा सिलेबस जो पढ़ाया जाना है, इन सब चीज़ों को लेकर काम किया जा सके, राइट। इसके अलावा यहाँ पर बोला गया कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को ही केवल यूज़ करना उसके लिए ये कहीं ना कहीं शॉर्ट साइटेड होगा, या शॉर्ट साइटेड का मतलब है कि बहुत कम चीज़ों को ऑब्जर्व करना। तो नेशनल सर्कुलम फ्रेमवर्क अगर बनाया जाने वाला है तो उसमें बहुत सारे वेरिएशन को हमें देखना पड़ेगा। तो इसको लेकर सबसे पहले बताया गया कि एनसीईआरटी ने टास्क दिया स्टेट काउंसिल को, जिसमें state council of education research and training S S C E R T, जैसे एनसीईआरटी सेंट्रल लेवल पर है तो स्टेट के अपने बोर्ड्स हैं, ठीक है, कि वो फ्रेमवर्क करने को लेकर चार पॉइंट्स पर अपने ओपिनियन बताएं, जिसमें स्कूल एजुकेशन है, early childhood care and education है, टीचर एजुकेशन है, एडल्ट एजुकेशन है। और इनमें ये भी ध्यान रखना कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 ने जो रिकमेंडेशन दी थी, जो सुझाव दिए थे, उनको भी ध्यान रखा जाए, राइट। इनको लेकर जो है क्या फाइनल जो डॉक्यूमेंट होगा उन सब चीज़ों के बारे में, या क्या एक तरीके से ओपिनियन होगा उन सब चीज़ों के बारे में सजेशन मांगी गई। और इसमें बोला गया कि एनसीईआरटी जो है इन एससीईआरटी को सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है in terms of guidance, training of personnel, technology platform to develop these document, right. इसके बाद बहुत सारा डेटा की हमें रिक्वायरमेंट होगी, डेटा कलेक्शन के लेकर। तो इसमें ये बोला गया कि कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं, एमसीक्यूज हो सकते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो सकते हैं, ताकि वेरियस जो ओपिनियन हैं इनके हो और एक कॉमन सर्कुलम जो है हम लोग डेवलप कर पाएँ। और डेमोक्रेसी में बिना अगर ये डाउट नहीं होना चाहिए कि डेमोक्रेसी के अंदर जो सर्कुलम हम बनाएंगे उसका इफ़ेक्ट जो है वो हर व्यक्ति पर होने वाला, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, ठीक है। तो इस तरीके से डेटा को गैदर करना, ऑर्गेनाइज करना, उसको सर्कुलम में यूज़ करना थोड़ा सा चैलेंजिंग है, लेकिन अच्छे इंटेंशंस के साथ होना चाहिए। अच्छे इंटेंशंस के साथ मतलब क्या है, वैरायटीज़ ऑफ एक तरीके से डिस्कशन होना चाहिए। और इसमें यहाँ पर ये ध्यान रखना चाहिए कि हमें वो चीज़ें नहीं करनी जो हमारे सोच के हिसाब से सही हो, बल्कि वो चीज़ें करनी जो हमारी प्रॉब्लम्स को सोल्व कर पाए। और प्रॉब्लम्स इन द सेंस कि ये नहीं कि मेजोरिटी जो चाहती वही हम लोग करेंगे। फॉर एग्जांपल ई सी सी ई में अगर आप देखेंगे अर्ली चाइल्डहुड केयर को लेकर अगर व्यक्ति ये फेवर करते हैं कि इंग्लिश के कॉन्टेक्स्ट में फेवर करते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि सोसाइटी के कॉन्टेक्स्ट में, बच्चों के कॉन्टेक्स्ट में इंग्लिश को सिखाया जाना स्टार्टिंग से ही वो एक सही स्टेप है कि नहीं है, इस चीज़ को लेकर। इसके बाद यहाँ पर बोला जाता है सम वैलिड क्वेश्चन, कुछ सवाल भी हैं। सवाल किसके बारे में कि अगर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को इम्प्लीमेंटेशन करना, उसकी रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंटेशन करना है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे बहुत सारी चीज़ें, जैसे ये ऐसा कोई मैनेजरियल पॉलिसी टाइप ना बन जाए और एक डिक्टेटेड टाइप ना बन जाए, इस चीज़ को लेकर ज़रूरी है कि वैल्यूज़ को लेकर, कैपेबिलिटीज़ को लेकर, स्किल्स को लेकर जो एमर्जिंग मार्केट की रिक्वायरमेंट है उनको ध्यान में रखते हुए हमें अपनी पॉलिसीज़ को बनाना है। और इसमें प्रायोरिटीज़ हो, इंटर रिलेशनशिप या सर्कुलर के अंदर जो कंटेंट होगा, पेडागोगी का जो तरीका होगा, पढ़ाने का जो तरीका होगा, उन सब चीज़ों को लेकर भी एक सजेशन या रिकमेंडेशन के बेसिस पर ही काम करना चाहिए। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत सारी चीज़ जैसे पेडागोजिकल ग्राउंड्स पर आप देखेंगे E C C E plus classes जिसमें 1 and 2 first 5 year of education for the age group 3 year to 8 year, यानी जो कैटेगराइजेशन करी गई है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंदर कि ये ग्रुप इस पॉलिसी में इस एज ग्रुप में रहेगा, ये एज ग्रुप जो है इस पर्टिकुलर एक तरीके से एजुकेशन सेक्टर के अंदर रहेगी। इनके अलावा बहुत सारी चीज़ों पर डिस्कशन होना चाहिए जिसमें टीचर्स की क्वालिफिकेशन, सैलरीज, ट्रेनिंग और इनके अलावा उनका कैसे फंक्शन करेंगे, और दूसरा उनके एक तरीके से जो पेडागोजिकल ग्राउंड्स पर आप देखेंगे तो capabilities of self restrain, adults के साथ डील कर डील करना, पीपल्स आउटसाइड फैमिली उनके साथ डील करना, इन सब चीज़ों को लेकर भी डिस्कशन होना चाहिए। यानी वेरिएशन जो है इस पॉलिसी के अंदर या सर्कुलम के अंदर डेवलपमेंट करने चाहिए। इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया। और इसी कड़ी में ध्यान में रखते हुए नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एक इंपॉर्टेंट है, बट इसमें यह भी ध्यान रखना कि केवल नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पर के बेसिस पर प्रॉब्लम को सोल्व करना सही स्टेप नहीं होगा। इसके लिए ज़रूरी है कि फ्लेक्सिबिलिटी हो सेकेंडरी एजुकेशन के अंदर, एग्जामिनेशन रिफॉर्म्स हो, इसके अलावा मो, more exposure to Indian language, यानी बहुत सारी इंडियन लैंग्वेज है उनको एक्सपोजर किया जाए और इसको लेकर ताकि हमारे एजुकेशन सिस्टम को और ज़्यादा बेटर बना सकें। तो डाइवर्सिटी ऑफ ओपिनियन, डाइवर्सिटी जो है वो इंक्लूड करनी पड़ेगी और इसमें जो सर्कुलम बनेगा उसमें हमें ध्यान रखना कि ये आने वाले टाइम पे इंडियन एजुकेशन सिस्टम को और ज़्यादा बूस्टअप करे। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया कि जब हम सर्कुलम फ्रेम कर रहे हैं, नेशनल सर्कुलम फ्रेम, तो उस कॉन्टेक्स्ट में दो कमेटी रिपोर्ट मदद कर सकती है, सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन रिपोर्ट, दूसरी Zakir Hussain basic national education. तो इन रिपोर्ट्स के बेसिस पर सोसाइटी पर, इंडिविजुअल एजुकेशन के लेवल पर या डेमोक्रेटिक प्रोसेस के अंदर कैसे हम लोग एक बेटर सर्कुलम फ्रेम कर सकते हैं ताकि हमारे जो एजुकेशन सिस्टम है उसको और ज़्यादा बेटर किया जा सके, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस किया गया। बाकी इसमें बी एन ई के बी एन ई के बारे में बताया गया कि जो एक कमेटी थी, यहाँ पर आप देखेंगे बेसिक नेशनल एजुकेशन, इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताया गया। ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है। लास्ट में उन्होंने एक इंपॉर्टेंट बात बोली गई कि सर्कुलम जो है पॉलिटिकल फुटबॉल की तरह ना हो, इसमें ग्राउंड लेवल पर जो इम्प्लीमेंटेशन हो, यानी ये सिटीजन फ्रेंडली होना चाहिए, लोगों पर इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट होना चाहिए और आर्ग्यूमेंट इसमें जो सर्कुलर होगा उसमें डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को जो है स्थान दिया जाना चाहिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इसकी सजेशन दी गई है। इसके बाद यहाँ पर यह आर्टिकल जो है diminishing status of Chinese worker, ये ज़रूरी नहीं है, आप इसको कट कर दीजिए। और नेक्स्ट पेज पे जो आर्टिकल मैं बोल रहा था, जो आपको थोड़ा सेल्फ स्टडी भी करनी है, ये आर्टिकल आपको पढ़ना है, लेकिन मैं इसका एक कॉन्टेक्स्ट बता दूं कि आर्टिकल बेसिकली इस किसके बारे में है। Will the new e commerce rules really favour consumer, क्या जो ई कॉमर्स के जो रूल्स हैं वो कंज्यूमर के फेवर में हैं, इसके बारे में आर्टिकल है। The intent of the rules is unclear and there are several consumer protection rule already in place, इसके के आर्टिकल दिया गया।
जून के अंदर union ministry of consumer affair, food and public distribution की तरफ से एक लिस्ट बनाई गई थी रूल्स की ई कॉमर्स के कॉन्टेक्स्ट में, और ये रूल्स में अमेंडमेंट किया गया था कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 2019। इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड करी गई थी? इसमें appointment of chief compliance officer है, रेजिडेंट ग्रीवेंस ऑफिसर है, provision of fallback liabilities है और registration of e commerce entities है। ठीक है, इनके अलावा बैन ऑन फ्लैश सेल्स करके ये भी कहीं ना कहीं इसके अंदर मेंशन किया गया था। इन सब के अलावा सेंट्रल क्लेम करते हैं कि हम लोग अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस को जो है उनको रोकेंगे और ई कॉमर्स कंपनीज और इनके अलावा कंज्यूमर के इंटरेस्ट को जो है ध्यान रखेंगे, लेकिन हर कोई इस बात से एग्री नहीं है। इस चीज़ को लेकर यहाँ पर दो पर्सनालिटी इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं, अलग अलग सेक्शन को डिस्कस कर रहे हैं। ये आर्टिकल इसके बारे में है, आप इसके बारे में सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर एक न्यूज़ दी गई है, लीविंग अफ्रीका बिहाइंड करके जो टाइटल दिया गया, इसको थोड़ा सा देख लीजिए कि वैक्सीनेशन के मामले में अफ्रीका जो बहुत पीछे छूट रहा है, क्यों? अगर आप एनालिसिस करेंगे लो इनकम कंट्रीज़ की वैक्सीनेशन के कॉन्टेक्स्ट में, तो अभी तक केवल 0.227% ही कोविड नाइन्टीन वैक्सीन या डोजी जो है एडमिनिस्ट्रेट की गई है। इसमें हाई इनकम कंट्रीज़ में 30% और अब अपर मिडिल इनकम कंट्रीज़ में 52%। यानी अगर आप वैक्सीनेशन के मामले में बात करेंगे तो जिस जो कंट्री ज़्यादा अमीर है वो आपको लगेगी कि आपको लीड कर रही है वैक्सीनेशन के प्रोसेस में, राइट। इसके अलावा अफ्रीका की जो कंट्रीज़ हैं वो बहुत पीछे हैं और उसी चीज़ को लेकर एनालिसिस किया गया है। और इस चीज़ में ये भी कंसर्न है कि इस टाइम बहुत सारे अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर जो हाईली ट्रांसमिसिबल डेल्टा वेरिएंट्स है उसके केसेस बढ़ रहे हैं और ये और ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। तो तीन पॉइंट यहाँ पर बताए गए। साउथ अफ्रीका और ट्यूनिशिया जो है लीड कर रहे हैं इस टाइम पे, सॉरी मोस्ट कंट्रीब्यूटिंग कर रहे हैं केसेस के अंदर, यानी यहाँ पर केसेस इंक्रीज हो रहे हैं और यहाँ पर वैक्सीनेशन का एडमिनिस्ट्रेशन जो एडमिनिस्ट्रेशन जो किया गया है 7.6% और 13.5% के आसपास आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा यहाँ पर नाइजीरिया और इथियोपिया जो दो बड़ी पॉपुलेशन वाली कंट्री अफ्रीका के अंदर, यहाँ पर वैक्सीनेशन जो है 1.2% और 1.9% ही हुआ है। इनके अलावा चाड हो, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक हो, कोंगो हो, जहाँ पर एवरेज केस 370 है। इसके अलावा Burkina Faso, Benin, South Sudan, Madagascar 600 cases per day, Mali के अंदर 207 केसेस पर डे, और यहाँ पर भी केवल 1% वैक्सीनेशन जो है हुआ है। तो अब डिबेट शुरू होता है वैक्सीन इनइक्विटी को लेकर, यानी वैक्सीन के मामले में अलग-अलग देशों में अलग-अलग गैप आपको देखने को मिलेगा। डेल्टा वेरिएंट्स का इंक्रीज होना और खासकर दो कंट्रीज यहाँ पर मेंशन करी गई है कि बोत्सवाना और अल्जीरिया, ये दो कंट्री है जहाँ पर 119% और 134% यानी 119% और 134% यहाँ पर इंक्रीज हुआ है नंबर ऑफ केसेस में बाई वीकली, यानी वीक में अगर कोई दो बार ग्रोथ का एनालिसिस करोगे तो इसमें इतना इंक्रीज इंक्रीज हो रहा है। और जब आप देखेंगे, जब पूरी दुनिया में वैक्सीन सप्लाई को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्रिटिसिज्म हुआ था, तब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक स्टेटमेंट थी कि जब तक पूरी दुनिया जो है एक तरीके से पूरी दुनिया वैक्सीन को वैक्सीनेट नहीं करते तब तक जो है कोई भी सेफ नहीं है, and nobody is safe without if anyone is unsafe, यानी कहीं पर भी अगर हम वैक्सीनेशन नहीं करते तो इसका मतलब ये कि पूरी दुनिया फिर से इफेक्टेड हो सकती है। इसके बाद पेज नंबर एट पे हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात की गई है अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट के जो अफ़गानिस्तान के जो एम्बेसडर हैं वो पाकिस्तान के अंदर थे, उनकी डॉटर को एक तरीके से किडनैप करके उनको टॉर्चर किया गया। उसके बाद अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि अपने डिप्लोमेट्स को और एनवॉइज को जो है वापस बुलाएंगे। इसके बाद पाकिस्तान की तरफ से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पर, भारत सरकार पर कुछ एलिगेशन लगा गए। उसी चीज़ को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक तरीके से स्टेटमेंट रिलीज़ करी है, उसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे कि पहली बात जो यहाँ पर अफ़गानिस्तान के फैमिली के साथ, अफ़गानिस्तान के जो एम्बेसडर उनकी फैमिली के साथ जो घटना हुई उसको एक तरीके से पूरी दुनिया शॉकिंग की तरह। दूसरा यहाँ पर बोला गया कि इसमें आप भारत को इन्वॉल्व कर रहे हैं तब ये ज़रूरी है। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान, हालांकि भारत जो है दो स्टेट के, दो कंट्रीज़ के रिलेशन को लेकर कमेंट बहुत कम करता है, लेकिन यहाँ पर बोला गया कि अगर आप भारत को खींच रहे हैं तो आपका एक लो स्टैंडर्ड है, यानी आपका जो तरीका है आप विक्टिम्स के यानी जिसके खिलाफ क्राइम किया गया है या जो एक तरीके से एम्बेसडर की डॉटर थी उनको किडनैप करके टॉर्चर किया गया, उसकी प्रॉपर इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन करने के बजाय अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं तो एक लो हाइट है, यानी इससे घटिया चीज़ कोई हो नहीं सकती। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे रिसेंटली जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के, वो भारत के अंदर आएंगे और इनका नाम है अब्दुल्ला शाहिद, ये मालदीव के फॉरेन मिनिस्टर हैं और आज ये मिलेंगे भारत के प्रधानमंत्री से और भारत के एक तरीके से विदेश मंत्री से। उनकी इम्पोर्टेंस क्या है और इनको अगर आप देखेंगे ये वही व्यक्ति है जिनको भारत ने बहुत पहले सपोर्ट कर दिया था और भारत ने बोला था कि हम इनकी एक तरीके से चेयरमैनशिप को या इनकी अध्यक्षता को सपोर्ट करेंगे। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का सेशन भी होने वाला है सितंबर के अंदर, जिसमें मोस्ट प्रोबेबली हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। तो इसमें बहुत सारे इश्यूज़ पर डिस्कशन किया गया। एक एग्री एक बायलैटरल टॉक्स हुई और मालदीव जो भारत और मालदीव साइन करेंगे न्यू डेवलपमेंट पार्टनरशिप डेवलपमेंट को लेकर और कई सारे प्रोजेक्ट को जो है वो रिव्यू भी किया गया। इसके अलावा यहाँ पर भारत की तरफ से ये बोला गया प्रेसिडेंसी ऑफ होप करके, और इसमें एक तो यूनाइटेड नेशन रिफॉर्म्स को लेकर, वैक्सीनेशन को लेकर, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वैक्सीन, ये जो वर्ड अभी यूज़ कर रहे हैं ये अभी हमने एक आर्टिकल पढ़ा था अफ्रीका में कैसे वैक्सीन के मामले में अफ्रीका बहुत पीछे है। यूनाइटेड नेशन में रिफॉर्म्स को लेकर हो, रेडिकलिज्म को काउंटर करने को लेकर हो, टेररिज्म को काउंटर करने को लेकर हो, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबरशिप को लेकर हो, इन सब चीज़ों को लेकर भी डिस्कशन यहाँ पर किया गया। और क्योंकि भारत जो है प्रेसिडेंसी करेगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अगस्त के अंदर, तो उस टाइम ये भी इंपॉर्टेंट है। और भारत क्योंकि इस time United Nation Security Council का नॉन परमानेंट मेंबर है और भारत अगस्त के अंदर प्रेसिडेंसी करेगा, तो इसमें अपनी एक इम्पोर्टेंस होने वाली है। इसके बाद बात करेंगे, नीचे एक न्यूज़ है, analysis by NGO Reveal micro plastic in Ganga. Ganga नदी में माइक्रो प्लास्टिक्स के कुछ सिम एक तरीके से सोर्सेज या माइक्रो प्लास्टिक मिला है, इसके बारे में एनालिसिस किया गया एक एनजीओ के द्वारा और इस एनजीओ का नाम है टॉक्सिक लिंक्स करके। इन्होंने रिवील किया कि माइक्रो प्लास्टिक, माइक्रो प्लास्टिक की अगर आप डेफिनेशन देखेंगे एक माइक्रोमीटर से पाँच माइक मिलीमीटर तक ये होते हैं और ये माना जाता है कि मरीन पोल्यूशन का एक सोर्स की वजह से ये आपको देखने को मिलते हैं। इनके अलावा गंगा भारत के पाँच स्टेट से क्रॉस करती है और इसको लेकर यूनियन गवर्नमेंट ने national mission for clean Ganga करके भी लॉन्च किया था और ताकि इस तरह की चीज़ या गंगा की हम सफाई कर पाएँ या गंगा को स्वच्छ बना सकें। माइक्रो प्लास्टिक को कंसिडर किया जाता है एक मेजर सोर्स की तरह मरीन पोल्यूशन में और इसमें untreated untreated sewage from many cities जो रिवर के अंदर आता है या ऐसा एक तरीके से सीवेज ट्रीटमेंट अनट्रीटेड जो सीवेज होते हैं रिवर के अंदर चला जाता है, इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है, रिलीजियस ऑफरिंग होती है और ये सारे नॉन डिग्रेडेबल प्लास्टिक इसके अंदर होते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, ये छोटे छोटे प्लास्टिक्स में जो है ब्रेक हो जाते हैं और उसके बाद ये कहीं ना कहीं माइक्रो प्लास्टिक के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। और माइक्रो प्लास्टिक जो है एक अनसोल्यूबल आपको लगेगा, प्लास्टिक भी वैसे घुलता नहीं है लेकिन माइक्रो प्लास्टिक और ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। तो ये ह्यूमंस के लिए या आप देखेंगे जो जलीय जीव उनके लिए भी इतना ही नुकसानदेह होता है। इनके अलावा इस चीज़ को लेकर बताया गया कि एसेंशियल क्या है कि माइक्रो प्लास्टिक जो फ्लो कर रहा है उसके अलावा डायरेक्ट लिंक बनता है इसका कि स्टेट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, solid and liquid waste management में कहीं ना कहीं उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है और इसको लेकर कई जगह पर सैंपल्स को एनालिसिस किया गया। इनके अलावा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोग्राफी के थ्रू कैरी आउट किया गया सर्वे को, इस एनालिसिस को। इनमें यह भी बताया गया कि अभी रिक्वायरमेंट क्या है, हमें रिक्वायरमेंट है कि वेरियस स्टेक होल्डर जिसमें इंडस्ट्रीज़ है, गवर्नमेंट है, सिविल सोसाइटी है, ये अपने एक एक तरीके से मिलकर प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट करिए और रिडक्शन करिए माइक्रो प्लास्टिक पोल्यूशन को, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है माइक्रो प्लास्टिक के बारे में हमें पता होना चाहिए। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे लेफ्ट हैंड साइड एक इन्फॉर्मेशन दी गई है इनलैंड वेजल बिल करके। ये बोला जा रहा है कि ये इंश्योर करेगा सेफ्टी को। इनलैंड वेजल बिल के बारे में मैं डिटेल से एक वीडियो लेकर आऊँगा आज ही, इसके बारे में पढ़ेंगे क्या क्या मेन फीचर है, इनलैंड वेजल बिल का मतलब क्या होता है। 2021 इसको रिसेंटली जो है इंट्रोड्यूस किया गया है लोकसभा के अंदर, किन के द्वारा, newly appointed ports shipping and waterways minister Sarbananda Sonowal के द्वारा। तो इनके बारे में, इस बिल के बारे में पढ़ेंगे और क्या इम्पैक्ट होगा, कैसे नेविगेशन को, protection of life and cargo को कैसे इम्पैक्ट करेगा, तो इसके बारे में डिटेल से हम लोग पढ़ेंगे। इसके बाद पेज नंबर टेन पे छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, जैसे जिन बच्चों के पेरेंट्स एक्सपायर हो गए हैं या कोविड नाइन्टीन के बाद जिन बच्चों के पेरेंट्स एक्सपायर हो गए हैं उनको कैसे सपोर्ट कर सकते हैं, इसको लेकर एक पोर्टल भी लॉन्च किया गया था। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे इस पोर्टल में या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अनाउंस किया गया जो पीएम केयर्स फंड है उसके थ्रू एक कॉर्प्स फंड बनाया जाएगा, जिसमें 23 के बाद आपको एक तरीके से अमाउंट मिलेगी, 18 साल के हो जाओगे उससे उसके बाद आपको स्टाइपेंड मिलेगा।
आयुष्मान भारत के साथ के स्कीम के तहत आपको 5 लाख का इंश्योरेंस कवरेज मिलेगा। इनके अलावा एजुकेशन पर जो है गवर्नमेंट आपके बियर करेगी। इसके अलावा छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन आप देखेंगे इस पर्टिकुलर न्यूज़ में, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लद्दाख के अंदर यूनिवर्सिटी जो है उसको एक तरीके से परमिशन दे दी, कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। इसके अलावा UPSC को लेकर UPSC एस्पिरेंट जो चाहते थे कोविड नाइन्टीन की वजह से जिनके अटैम्प्ट खत्म हो गए वो नया एक और अटैम्प्ट उनको मिले। उस कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आपकी भावना को, आपको फीलिंग को हम समझ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर यह भी मेंशन किया गया है कि we can not interference in policy decision of the government, यानी हम लोग सरकार की नीतियों में इंटरफेयर नहीं करेंगे जब तक कोई अनरीजनेबल या आर्बिट्री यानी एक तरीके से इलॉजिकल सी कोई डिसीजन गवर्नमेंट ले ले, तब तक हम लोग इंटरफेयर सरकार के मामले में नहीं करेंगे। स्टेटमेंट है जस्टिस खानविलकर की। इसके बाद पेज नंबर 11 वर्ल्ड अफेयर का जो एक सेक्शन है और इसमें मेंशन किया गया दो तीन इन्फॉर्मेशन। पहला, इसराइल ने अपॉइंट किया कमीशन जो रिव्यू करेगा एनएसओ को लेकर। फ्रेंच के प्रेसिडेंट जो है वो एमनुअल मैक्रोन, उन पर भी एक तरीके से उनके अकाउंट्स को उन पर भी टारगेट किया गया था इस ग्रुप के द्वारा। और यहाँ पर वो बोल रहे हैं कि एक नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग होगी, चाइना कंडेम करता है कि इस तरह की चीज़ें जो हुई है स्पाईवेयर सर्विलेंस। इनके अलावा इस पेज पर आप देखेंगे मेडागास्कर के जो प्रेसिडेंट है उन पर अटैम्प्ट किया गया उनको असाइनेशन, उनकी हत्या करने का। इस तरीके से हेती के जो प्रेसिडेंट थे उनकी हत्या कर दी गई थी। मेडागास्कर में भी इस तरह की एक इवेंट होता है या घटना होती है आप बोल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे मेडागास्कर की ज्योग्राफिकल लोकेशन और मेडागास्कर जो है वो अफ्रीकन कंट्री है। यहाँ पर ये पूरी की पूरी घटना होती है और इसीलिए ये न्यूज़ में भी है क्योंकि मेडागास्कर जो है कई बार इम्पोर्टेंट या कई बार जो है न्यूज़ में आता है। तो मेडागास्कर अफ्रीकन कंट्री के अंदर ये पूरी की पूरी घटना हुई और इसको हालांकि मेडागास्कर की तरफ से ऑफिशियली बोला गया कि हमने फोइल कर दिया, एक तरीके से इसको एक तरीके से रोक दिया, हमको इस तरह के अटैम्प्ट को कहीं ना कहीं सक्सेसफुल नहीं होने दिया है, राइट। इसके बाद यहाँ पर छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जैसे चाइना ने रिजेक्ट कर दिया कि डब्ल्यू एच ओ का जो प्लान था कि ऑडिट करे फिर से, या अगर आप देखेंगे डब्ल्यू एच ओ ने ये प्लानिंग करी थी कि चाइना की जो वुहान लैब है वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर फिर से होनी चाहिए, दोबारा होनी चाहिए। उस कॉन्टेक्स्ट में लेकर चाइना ने इस जो प्रपोजल उसको रिजेक्ट कर दिया। चाइना परमिशन नहीं देगा कि डब्ल्यू एच ओ वहाँ पर एक तरीके से डिस्कशन ये प्रोब को लेकर इंक्वायरी करे। कोविड नाइन्टीन के ओरिजिन को लेकर बहुत सारी थ्योरीज है कि कोविड नाइन्टीन दुनिया भर में कैसे आया। तो इसी चीज़ में ये माना जाता है कि लैब लीक थ्योरी, जिसको लेकर वाशिंगटन टाइम्स ने भी, वाशिंगटन पोस्ट ने भी एक पब्लिश की थी रिपोर्ट की, जिसमें मेंशन किया गया था कि लैब लीक जो थ्योरी है उसके बिल्कुल सोर्सेज उनके पास है और ये डेफिनेटली किया गया चाइना के द्वारा, इस तरह की चीज़ें भी सामने आई थी। इसके अलावा यहाँ पर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो डिसीजन है उसको ये बोलता है कि पॉलिटिक्स की वजह से लिया गया है या डिसरिस्पेक्ट है, एरोगेंस टुवर्ड्स साइंस, इस तरह की चीज़ें जहाँ पर मेंशन की गई। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट ने अफगानिस्तान में एयर स्ट्राइक करी और बोला कि हम अफगानिस्तान के साथ खड़े, इस तरह की छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी वर्ल्ड अफेयर पर।
इसके बाद लास्ट पेज जो है वो है बिजनेस, और यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात बोली हुई है, RBI प्लान कर रहा है डिजिटल करेंसी को लॉन्च करने को के बारे में, और RBI की तरफ से स्टेटमेंट दिया गया है कि डिजिटल करेंसी की जो प्लानिंग है उसको पायलट प्रोजेक्ट में वो जल्द ही इम्प्लीमेंटेशन होने वाली है। और इसको लेकर बताया गया CBDC will help cut the cost of currency management while expediting real time payment. ये स्टेटमेंट दी गई है। अब ये CBDC क्या है? अगर आप डिजिटल करेंसी, वर्चुअल करेंसी आपने के बारे में डिस्कस करोगे तो बिटकॉइंस इस तरह के करेंसी है, ये जो करेंसी आपको देखने को मिलेगी ये है डिजिटल करेंसी और वर्चुअल करेंसी आप बोल सकते हैं। इसी चीज़ को लेकर दो कंट्री न्यूज़ में रही थी, चाइना ने अपनी डिजिटल करेंसी लॉन्च करी थी और एल सल्वाडोर वो कंट्री है जिन्होंने लीगल एक तरीके से ट्रांजैक्शन का मेथड बना दिया बिटकॉइंस को। तो दोनों कंट्री न्यूज़ में रही थी, एल सल्वाडोर और दूसरी आएगी चाइना, ठीक है। इस बहुत सारी हो सकती है, दो कंट्री मुझे ध्यान हो, बाकी भी हो सकती है। तो RBI प्लानिंग कर रहा है कि वो जल्दी अपनी डिजिटल करेंसी लॉन्च करने वाला है और होलसेल और रिटेल पेमेंट को लेकर, इसको लेकर CBDC का मतलब है इंट्रोड्यूस करेगा सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, इसकी फुल फॉर्म होगी सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी। इस चीज़ को लेकर ये बोला जा रहा है कि इसका जो वेट है वो शायद ख़त्म होने वाला है और इसको लेकर जो प्रोज एंड कॉन्स है कि क्या बेनिफिट है डिजिटल करेंसी की और क्या नुकसान है, उन सब चीज़ों को एनालिसिस किया जा रहा है। इंडिया जो है लीडर है डिजिटल पेमेंट के मामले में, लेकिन अभी भी छोटे खासकर स्मॉल वैल्यू ट्रांजैक्शन के अंदर लोग कैश का यूज़ करते हैं और कैश को डिजिटल करेंसी के अंदर चेंज करने में कहीं ना कहीं काम करेंगे। और इसमें मैनेजमेंट को लेकर हो, रियल टाइम पेमेंट हो या इंटर बैंक सेटलमेंट, इन सबको लेकर इनकी कॉस्ट को रिड्यूस करने में एक तरीके से कमी आएगी। और यहाँ पर ये भी बोला जा रहा है कि अगर हम इसमें कर पाते हैं तो इसका इम्पैक्ट जो होगा पॉजिटिव किन किन सेक्टर्स के अंदर हो सकता है। जैसे ये पेपर करेंसी को जो है सेव करेगा, जैसे भारत के अंदर करेंसी टू जीडीपी रेशियो जो है हाई है और भारत में प्रिंटिंग कॉस्ट जो होगी, ट्रांसपोर्टिंग कॉस्ट या पेपर को स्टोर करने को लेकर इसको कम किया जा सकता है अगर हम डिजिटल करेंसी को लॉन्च कर देंगे। तो CBDC जो है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है आने वाले टाइम में। इसी चीज़ को लेकर RBI प्लानिंग कर रहा है, उसके प्रोज एंड कॉन्स का एनालिसिस कर रहा है और उसके बाद कैसे बेनिफिट करेगा उन सब चीज़ों के बारे में भी डिस्कस किया गया। यहाँ पर कुछ कंसर्न भी है, कुछ जो प्रॉब्लम है उनको देख लेकर भी एनालिसिस किया जा रहा है। जैसे ये मदद करेगा, इसका ओवरऑल बेनिफिट क्या होगा, ये एनेबल करेगा cheaper and more real time globalization of payment system को और ये कंसीवेबल होगा। इसके अलावा इसकी वजह से क्या होगा, डॉलर रुपी की जो ट्रांजैक्शन है उसमें रिस्क कम होगा, टाइम जोन डिफरेंसेस का जो असर होता है उसको भी मिनिमाइज़ किया जा सकता है और वर्चुअली जो ट्रांजैक्शन कुछ कुछ प्रॉब्लम होती है वो भी कहीं ना कहीं डिसअपियर हो जाएगी। इस तरह की इस तरह के इम्पैक्ट को मिनिमाइज ये करेगा। तो ये एक इम्पॉर्टेंट एडिट पूरा का पूरा newspaper हमने कवर किया। कुछ इन्फॉर्मेशन हो सकती है कि मिस हो गई हो तो आप उसको भी कवर कर सकते हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी। कोशिश करिए जो दो चार सवाल आपसे पूछे गए हैं उनके आप जवाब ज़रूर दें ताकि आप और हम लोग जो मिलकर अच्छे से डिस्कस कर पाएँ। तो थैंक यू ऑल, जय हिंद।